Hello and welcome to the studio traders. आज हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में कुछ स्टॉक्स एंड निफ्टी के लेवल्स इन दोनों को ही हमने share किया था। स्टॉक्स के अंदर कुछ उतनी हलचल नज़र नहीं आई। हिंदुस्तान पेट्रोलियम को हम देख रहे थे बाई करने के लिए अपने ग्रुप में हमने share किया था इसको, बट उसने पूरे दिन में कहीं पर भी कोई बाइंग की कंफर्मेशंस नहीं दी। निफ्टी का टाइम फ्रेम चेंज करते हुए वापस चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पर। देखिए यहाँ पर आपको निफ्टी के कुछ लेवल्स दिखाई पड़ेंगे, जैसे कि ये ब्लैक वाली कैंडल और जो ग्रीन कैंडल है, एक बार इसको मार्क कर लेते हैं। सो यहाँ से परफेक्ट। सो एक ये वाली देखिए रेंज है। प्रीवियस लास्ट टाइम में प्राइस हमारा इसी रेंज से नीचे की तरफ गिर गया था और इसको और आगे की तरफ जो हम स्ट्रेच करेंगे तो देखिए आज प्राइस उसी जगह पर ट्रेवल कर रहा है। अभी आगे चल करके इसका थोड़ा सा डीप एनालिसिस करेंगे कि निफ्टी में ये वाली ही रेंज क्यों इंपॉर्टेंट थी और किसी और दिन को ना चूज़ करते हुए हमने आज ही क्यों ट्रेड किया। वापस से लोअर टाइम फ्रेम पर देखिए कई सारी चीज़ें हैं, हम ऐसे ही किसी भी स्टॉक को नहीं ट्रेड कर देते। ऐसे अगर हमें डेरिवेटिव्स को भी ट्रेड करना है तो हम यूं ही ट्रेड नहीं कर देंगे। हमें हमारा स्टॉक या फिर डेरिवेटिव्स किसी को भी ट्रेड करना है तो हमारे लेवल पर होना चाहिए, जैसे कि निफ्टी मिला। सो निफ्टी के अंदर भी जब आप देखोगे तो प्राइस एक लोअर हाई लोअर हाई बना रहा है, higher high sorry lower high again lower high, फिर से ये लोअर लो बना, फिर प्राइस ने एक यहाँ पर देखिए एक लो लगाया, अगेन यहाँ से एक लोअर हाई लगा जो कि आज की मार्केट में लगा, और फिर से ये लोअर लो। सो क्या पूरा पैटर्न था, क्योंकि इससे ज़्यादा ज़रूरी पड़ जाता है हायर टाइम फ्रेम के एनालिसिस। मल्टी टाइम फ्रेम की एनालिसिस बहुत इंपैक्ट डालती है। ऑर्डर बुक पर चलते हैं एंड क्वांटिटीज़ वगैरह देखते हैं कितनी क्वांटिटीज़ के साथ ये ट्रेड हमने किया था। सो ये तो चार्ट है अपना स्ट्राइक प्राइस का। ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। सो ऑर्डर बुक में देखिए करीब टेन लॉट्स हमने इसके अंदर बाई किए थे और जो प्राइस हमारा बाई करने का twenty one point nine zero यहाँ से हमने बाई किया था। एंड एग्जीक्यूटेड प्राइस वगैरह देखिए ये हमारी एग्जीक्यूटेड प्राइस है, फिफ्टी फाइव रुपीज़ पर हम निकल गए एंड twenty one point nine zero पर हमने ये ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था। लगभग लगभग इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। लगभग लगभग अगर हम मान करके चलें तो ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी पॉइंट्स के अराउंड हमने पूरा का पूरा इसको कैच किया था, जबकि स्पॉट के प्राइस में काफ़ी बड़ा मूव हुआ था। एक बार फिर से रिफ्रेश करते हैं, स्पॉट के प्राइस में काफ़ी अच्छा मूव हुआ था, बट ऑप्शंस के अंदर बाइंग में क्योंकि आज एक्सपायरी थी, जिस स्ट्राइक प्राइस को भी हमने ट्रेड किया अब ये जीरो पॉइंट जीरो फाइव ही हो गया, इसकी वैल्यू जीरो हो गई। और ओवरऑल जो आज के ट्रेड से हमें प्रॉफिट मिला इसको भी रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। सो sixteen thousand five hundred and fifty rupees का प्रॉफिट है, विच इज़ इनफ। इक्विटी के ट्रेड्स में भी हम जितना लेते हैं, आज का जो हमारा रिस्क था वो फाइव थाउजेंड के अराउंड का था कि फाइव थाउजेंड रुपीज़ का अगर हमें लॉस दिखेगा तो हम चुपचाप बाहर निकल जाएंगे। अच्छा, इसके पीछे के रीजंस भी थे क्योंकि स्पॉट प्राइस को देखते हुए ही हमने अपना स्टॉप लॉस कंसीडर किया था। ऑर्डर बुक में आपने देखा होगा कि सिर्फ दो ही ऑर्डर लगे, उसमें स्टॉप लॉस का ऑर्डर नहीं है, सिर्फ एंट्री और एग्जिट है। बढ़ते हैं आगे की वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड अगर चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
कल हमने अडानी को ट्रेड किया था एंड ट्वेल्व थाउजेंड प्लस का प्रॉफिट कुछ चल रहा था, बट प्रॉफिट जो हमने उसके अंदर बुक किया है, कल का वीडियो जब आप देखोगे तो उसमें काफ़ी कुछ समझ में आ जाएगा। ये जो डिसिप्लिन होता है ना कि कहीं किसी एक रेंज पर हमने अपनी एंट्री ली, कहीं पर स्टॉप लॉस लगा दी, तो उसको हम लोग लास्ट तक होल्ड करें। ऐसा ना हो कि प्राइस बस थोड़ा सा ऊपर की तरफ चला, पाँच सौ छः सौ रुपये का प्रॉफिट देखा हमने, फट से अपना प्रॉफिट बुक कर लिया, और जब लॉस हो रहा है तो वही लॉस तो हज़ार पंद्रह सौ दो हज़ार का चल रहा है, बट हम अपने लॉसेस को होल्ड कर रहे हैं। ये एक रीज़न होता है। जहाँ पर भी आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो, अपना स्टॉप लॉस जहाँ पर लगाओ और जहाँ पर अपना टारगेट लगाओ, तो एक बार उस एनालिसिस को मौका दो लास्ट तक। ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा ट्रेड चला हम निकल गए, या फिर स्टॉप लॉस की तरफ भी प्राइस हमारा बढ़ रहा है, अभी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है लेकिन उससे पहले ही पोजीशन स्क्वायर ऑफ। कल का वीडियो देखिएगा ना, आपको बहुत कुछ समझ में आएगा। बढ़ते हैं आज के ट्रेड की तरफ। देखिए निफ्टी के ये जितनी भी रेंजेस है तो हमने ग्रुप पर शेयर किए थे मार्क करके, इनको कर देते हैं डिलीट। अभी सिंपल हमें चलना होगा डेली टाइम फ्रेम पर। स्टॉक्स के अंदर भी सेम काम कि हम डेरिवेटिव्स को ट्रेड करने से किसी को मना नहीं करते, ना ही ये बुरा है। हाँ, अगर आप इसके लायक नहीं हो, मतलब इतना एक्सपीरियंस आपके पास नहीं है, इतनी नॉलेज आपके पास नहीं है, अगर आप इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, डिसिप्लिन नहीं हो, क्वांटिटीज़ बहुत जल्दी निकालनी होंगी इसके अंदर आपको। एक जो मैनेजमेंट होता है ना, मनी मैनेजमेंट, कई बार आपने देखा होगा कि टेन थाउजेंड में तो आप कई बार आपने खुद को भी ऑब्जर्व किया होगा कि यार टेन थाउजेंड की कैपिटल है ना, तो आप फाइव थाउजेंड का रिस्क ले ले रहे हो। यही होता है मैनेजमेंट। Five thousand, seven thousand, eight thousand, पूरे टेन टेन थाउजेंड का रिस्क लिया जा रहा है। सो, इस तरह से नहीं करना है। जब तक आप इस पोजीशन पर ना हो कि हर तरह से अपने आप को फिट कर पाओ, तब तक ऑप्शन ट्रेड बचो, option trading करने से खुद को रोको, क्योंकि वहां पर जाने से सिर्फ नुकसान ही होगा। एक स्टॉक में क्या है, अब मान लीजिए हमारे पास ये है, विप्रो है। चलिए अभी अगर हमें विप्रो को ट्रेड करना है तो हमें मालूम है कि विप्रो का जो इंपॉर्टेंट एरिया है, जस्ट इमेजिन कि ये वाला है, ओके, तो मतलब कि स्टॉक यहाँ पर नहीं है। अब हम ज़बरदस्ती थोड़ी ना ट्रेड, ट्रेड कर देंगे इसको, फिर हम देख लेंगे दूसरा स्टॉक हैवेल्स, ओके हैवेल्स का इंपॉर्टेंट एरिया कौन सा है, ये वाला, नहीं ये भी यहाँ पर नहीं, चलिए दूसरा स्टॉक हम देख लेंगे। ओके हमें अंबुजा सीमेंट मिला, बट अंबुजा सीमेंट का जो इंपॉर्टेंट एरिया था वो ये वाली लाइन यहाँ से ट्रेड है, ठीक है हम इसको कर देंगे। अब मान लीजिए कि अंबुजा सीमेंट भी हमारे लेवल पर नहीं है, तो हम एस्कॉर्ट को देख ले रहे हैं। मेरे डे टाइम फ्रेम के लेवल या फिर जो मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस करते हैं ना, तो हायर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग मेरा स्टॉक अगर लेवल पर नहीं है तो हम ट्रेड नहीं करते हैं। दूसरा स्टॉक है मेरे पास, अपॉर्चुनिटी है कि हम उसको ट्रेड कर पाएंगे। बट जब हम डेरिवेटिव्स में जाते हैं तो इसमें क्या होता है ना कि मेरे पास एक ही चार्ट है, हमारे पास निफ्टी के दस या बीस चार्ट नहीं, निफ्टी का मेरे पास सिर्फ एक चार्ट है, जैसे banknifty का है और ये निफ्टी का है। अब हमें मान लीजिए कल अगर निफ्टी को ट्रेड करना है, निफ्टी को अगर ट्रेड करना है तो हमारे पास ये मजबूरी है कि इसके अंदर हमें लेवल्स ड्रॉ ही करने होंगे, जानबूझ के ड्रॉ करने होंगे। तो क्या ना ज़बरदस्ती के एनालिसिस होती है कि स्टॉक के अंदर लेवल्स तो नहीं है। अब हम इसके अंदर क्या देख लेते हैं ना, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, ओके यहाँ बटरफ्लाई बन रही है।
है ना। यहाँ पर हमारी ड्रैगन फ्लाई डोजी बन रही है, कुछ भी बेमतलब के एनालिसिस। यहाँ पर देखिए हमारी सबसे ज़्यादा ओ आई है, ओ आई तो है लेकिन वो ओ आई कब यूज़ में आएगी, कब काम करेगी, तो एक सही लेवल होना चाहिए। हमारे पास स्टॉक को लेकर के आज ठीक ठाक लेवल्स नहीं थे। हाँ, दो स्टॉक्स में थे जो कि हमने share किए थे, लेकिन कॉन्फिडेंस नहीं आया उनको लेकर के, तो फिर हमने उनको भी ट्रेड नहीं किया। बट निफ्टी के अंदर हमें लेवल समझ में आ गए, मन हुआ कि चलिए निफ्टी को ट्रेड करते हैं, तो छोटा सा रिस्क हमने इसके अंदर अपने लिया। अब देखिए डे टाइम फ्रेम पर हमने इसके अंदर किस तरह से एनालिसिस की। कोशिश यही करिए कि एक सही रेंज पर किसी भी स्क्रिप्ट को आप ट्रेड कर रहे हो, एक सही रेंज उसके अंदर कोशिश करो तलाशने की। अब प्रीवियस हमें नहीं मालूम है कि आज के लेवल्स किस तरह के हैं, बट प्रीवियस रेंजेस देखिए क्या हो रहे हैं कि ये हमारे कुछ स्विंग्स बने हैं, है ना। एक ये रेंज हम मार्क कर सकते हैं, दूसरी ये, ठीक है। अब प्राइस ने क्या किया है कि इस रेंज से नीचे की तरफ ये गिर गया था, वहाँ से प्राइस हमारा नीचे की दिशा तक गिर गया और अगेन प्राइस हमारा इस रेंज पर आया है रिकवर होकर के। अब देखिए, अब देखिए कि प्राइस इस कंडीशन में है, यहाँ पर है। इस रेंज पर क्या हो रहा है, प्राइस यहाँ पर किस तरह से रिएक्ट कर रहा है। इसने कल अप साइड की तरफ क्लोजिंग दी, हमारी रेंज के ऊपर जाकर किसने क्लोजिंग दी। अब अगर ये स्ट्रांग था तो यहाँ से इसको ऊपर की तरफ निकल जाना चाहिए था, बट प्राइस ने हमारी रेंज के नीचे ओपनिंग दी। क्लियर इतना। Higher time frame, higher time frame पर हमने क्या देखा कि प्राइस हमारा एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पर है। बहुत लोग एनालिसिस नहीं करते इस तरह से। अब हम आएंगे सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर। अब फाइव मिनट में देखिए क्या हो रहा है। हम लोग पिछले दो से तीन दिन की रेंज को ले लेते हैं। प्राइस ने यहाँ से एक गैप अप ओपनिंग दिखाई, इस वाली रेंज से अप साइड की तरफ एक गैप अप ओपनिंग दिखाई। अब प्राइस में हमारे मंथ के फर्स्ट डे से आप रीडिंग स्टार्ट करो। जैसे फर्स्ट ऑफ नवंबर को क्या हुआ कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, नेक्स्ट डे कम वॉल्यूम, उसके अगले दिन कम वॉल्यूम। यहाँ पर प्राइस ने क्या एक लोअर हाई लगाया, अगेन एक lower low, lower high, again एक लोअर लो और फिर से एक लोअर हाई। मतलब कि उस रेंज के पास में जब प्राइस हमारा आया है तो देखिए लास्ट सेशन में प्राइस उस रेंज के नीचे ही क्लोज हो गया ना, और आज भी प्राइस हमारा उसी रेंज से टकराया। अब लोअर टाइम फ्रेम पर आज के एनालिसिस कीजिए। देखिए कल प्राइस ने यहाँ पर एक स्विंग बनाया और स्विंग के नीचे प्राइस हमारा क्लोज हो गया। आज इसने गैप डाउन ओपनिंग दी, गैप डाउन ओपनिंग के साथ ही साथ प्राइस का जो गैप था उसने फिल किया एंड अगेन प्राइस ने एक अप मूव दिखाया एंड अप मूव दिखाने के बाद में इस रेजिस्टेंस के पास में आ गया। हमें मालूम है कि हायर टाइम फ्रेम पर इसकी अपनी एक इंपॉर्टेंस है। अब यहाँ पर प्राइस के अंदर जब आप रीडिंग करते हो तो आपको समझ में आता है कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ तो जा रहा है बट इसके जो वॉल्यूम्स हैं ना ये कम हो रहे हैं। एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पर प्राइस पहुंचा, यहाँ से हमने अपने एंट्री के कंफर्मेशंस लिए और अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। स्टॉप लॉस जो हमने अपने कंसीडर किए थे, ये डे हाई का मेरा स्टॉप लॉस का एरिया था कि अगर प्राइस हमारा रिवर्स होकर के हमारे डे हाई की तरफ मूव करेगा और इस रेंज के ऊपर जाकर के अगर क्लोजिंग कर देता है तो हम चुपचाप बाहर निकल जाएंगे। इसलिए आज के ट्रेड के अंदर हमने कोई स्टॉप लॉस नहीं लगाया, क्योंकि स्ट्राइक प्राइस में आपका स्टॉप लॉस चला जाता है, बट वापस से जब हम लोग अपने स्पॉट के प्राइस पर आते हैं तो वहाँ पर स्टॉप लॉस नहीं जाएगा। टारगेट्स के लिए हमने दो चीज़ें सोची थी कि ओपन इंटरेस्ट के एरियाज के पास में आकर के प्राइस अगर कोई रिवर्सल्स बनाती है तो हम निकल जाएंगे, इसके अलावा जो सबसे मेन चीज़ थी आज के ट्रेड के लिए कि किसी भी एक बेयरिश कैंडल के ऊपर या किसी भी एक ब्लैक कैंडल के ऊपर जहां पर प्राइस हमको क्लोजिंग दे देगा, हम चुपचाप बाहर निकल जाएंगे। अब देखिए ये हमारा स्पॉट का चार्ट है, इसमें अगर हमने इस रेंज से ये वाला स्विंग है हमारा, यहाँ से अगर हमने अपना कोई एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया है और यहाँ पर प्राइस ने एक स्विंग लगाया, क्योंकि पूरे इस ट्रेंड के दौरान में कोई भी एक ब्लैक कैंडल ऐसी नहीं जिसके ऊपर किसी एक ग्रीन कैंडल ने क्लोजिंग दे दी हो। देखिए जैसे यहाँ पर भी नहीं हुआ, एक ग्रीन कैंडल बन गई, यहाँ पर भी नहीं हुआ, यहाँ पर भी नहीं हुआ, एंड इस ये जो देखिए ब्लैक कैंडल बनी है ना, इसके ऊपर भी प्राइस हमारा क्लोज नहीं हुआ है। एंड डाउन साइड के एरियाज में हमने देखा कि अब यहाँ मामला ठीक नहीं चल रहा क्योंकि प्राइस अप साइड की तरफ अब निकलने लगा था, सो चुपचाप हम यहाँ से बाहर हो गए। तो ये हमारी ओवरऑल एनालिसिस रही थी आज के ट्रेड की। सिंपल ट्रेड था, कोई इसके अंदर हमने बहुत बड़ा कुछ प्राइस एनालिसिस नहीं किया, जो भी छोटी छोटी चीज़ें की हमने आपको शेयर कर दी। हाँ, कुछ टेक्निक्स हैं जिसका कि यूज़ हम ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले करते हैं। अब जैसे क्लास वगैरह में जब हम समझाते हैं तो काफ़ी कुछ, अब जैसे कि अभी हमने आपको बताया कि एक स्टॉक है उसका लेवल हमें कैसे निकालना होगा, सेम चीज़ हम डेरिवेटिव्स में अप्लाई करते हैं, हमें इसका लेवल कैसे निकालना है, है ना। रोज़ रोज़ हम डेरिवेटिव्स को ट्रेड नहीं कर सकते, जब ये हमको हमारे लेवल पर मिलेगा तब हम ट्रेड करें। अब ऐसा नहीं सुबह सुबह आप निफ्टी banknifty का चार्ट ओपन करके बैठ गए, जहां मर्जी जो मर्जी आपने trend line, support line, resistance line, ये इंडिकेटर, वो मूविंग एवरेज लगा करके ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया। रोज़ रोज़ थोड़ी ना मूव देगा। सिक्सटी परसेंट, और सिक्सटी परसेंट भी हम कम ही बोल रहे हैं, सिक्सटी प्लस परसेंट आपका निफ्टी हो या banknifty हो या कोई स्टॉक हो, वो साइडवे ही रहेगा। ट्रेंडिंग कम होता है। एक ट्रेंडिंग मार्केट को ट्रेड करने के लिए यू हैव टू वेट, एक सही लेवल को ड्रॉ करके उस लेवल तक प्राइस के आने का वेट करना होगा। अगर आप रोज़ रोज़ किसी एक स्टॉक को ट्रेड करते हो या फिर रोज़ रोज़ निफ्टी banknifty किसी को भी ट्रेड करते हो ना, तो मैक्सिमम टाइम आप लॉस ही करोगे। थैंक्स एंड आई होप कि वीडियो से कुछ ना कुछ आपको समझ में आया होगा। ऑप्शंस को हम ट्रेड करते हैं, जब हमें मौका मिलता है तो हम अपने मेन अकाउंट से ऑप्शन को भी ट्रेड करते हैं। इक्विटीज़ के अंदर अगर हमें कोई बड़ी क्वांटिटीज होल्डिंग पर उठानी पड़ती हैं तो वहाँ से हम लेते हैं, बट रोज़ रोज़ नहीं। लेवल पर मिलेगा तो हम ट्रेड करेंगे, अदरवाइज जो स्टॉक हमको हमारे लेवल पर मिलता है, इतनी बड़ी हमारी वॉच लिस्ट है, जो भी स्टॉक हमको हमारे लेवल पर मिलता है हम उसको ट्रेड करते हैं। यही हमारा अपना तरीका है जिस तरह से हम काम करते हैं और जो चीज़ हम समझाते हैं, सिखाते हैं। थैंक्स एंड यूँ ही अपना प्यार एंड सपोर्ट बनाए रखिए। जिस एक्सपेक्टेशन के साथ हम इतनी मेहनत करते हैं, आप वीडियोस देखते तो हो बट उसको लाइक नहीं करते, सो वीडियो को लाइक करते रहिए and we will meet again.